हमें अड़सठ में से बयालीस घटाना है। हमारे सामने सवाल है कि अड़सठ में से बयालीस घटाना है। मैं आपको दिखाता हूं कि हम ऐसा कैसे कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं बताना चाहता हूं कि यह कैसे काम करता है। तो इसे करने का सबसे आसान तरीका है। तो हम शुरुआत करते हैं उस संख्या को लिखने से जिसमें से घटाया जाना है। हमने लिखा अड़सठ, अब इसके नीचे वो संख्या लिख देते हैं जो घटाई जानी है, बयालीस। इस बात का खास ख्याल रखें कि इकाई के अंक के नीचे इकाई का अंक और दहाई के अंक के नीचे दहाई का अंक लिखा जाए। आठ इकाई का अंक है और इसके नीचे दो है और वो भी इकाई का अंक है। छह और उसके नीचे लिखा चार दहाई के अंक हैं। ऐसा क्यों करते हैं, इसके बारे में मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा। अब घटाने की प्रक्रिया शुरू करते हैं। इकाई के अंक से आठ घटा दो बराबर छह, ये लिख दिया छह। आठ घटा दो बराबर छह, आठ घटा दो बराबर छह। अब दहाई के अंक की ओर बढ़ें। छह दहाई के स्थान पर है, यानी उसका मान साठ है। इसी तरह चार का मान हुआ चालीस, छह में से चार घटाए तो बचे दो, लेकिन दो भी दहाई के स्थान पर है, यानी उसका मान बीस है। तो साठ घटा चालीस बराबर है बीस। तो उत्तर हमारे सामने है। अड़सठ में से बयालीस घटाएं तो बचे कुल छब्बीस। अब जरा जांच कर लें, छब्बीस में बयालीस जोड़े जाएं तो कुल हुए अड़सठ। अगर आप अड़सठ में से छब्बीस घटाएंगे तो आपका जवाब होगा बयालीस। ये अभ्यास आप बाद में इस वीडियो को देखने के बाद खुद करें। इस बात की भी जांच करें कि बयालीस जमा छब्बीस होता है अड़सठ, बयालीस जमा छब्बीस होता है अड़सठ। और इस बात की भी जांच कर लें कि अड़सठ घटा छब्बीस होता है बयालीस। तो इन दोनों की आपको जांच करनी है। और मैं आपको थोड़ा गहराई से समझाना चाहता हूं कि ऐसा क्यों होता है। अड़सठ बराबर है साठ जमा आठ। इस तरह लिखना ज़रूरी नहीं है, लेकिन ऐसे लिखने से इस प्रश्न को अच्छी तरह से समझा जा सकता है। तो अड़सठ बराबर है साठ जमा आठ और इसमें से हमें बयालीस घटाना है। बयालीस बराबर है चालीस जमा दो, तो हम घटा रहे हैं चालीस और दो, यानी हम घटा रहे हैं बयालीस, जो है चालीस और दो। दरअसल हम इसे एक के बजाय दो प्रश्नों की तरह देख सकते हैं। इकाई के स्थान पर है आठ घटा दो और आठ घटा दो बराबर छह, और दहाई के स्थान पर है साठ घटा चालीस बराबर बीस, और इस तरह हमें परिणाम मिला बीस जमा छह यानी छब्बीस।